असलाम अलेकुम आज बनाएंगे चिकन फ्राय बोटी तो चलो बनाना स्टाइट करें एक निम्बू और ये दो चम्मच मैंने कॉन फ्लावर ली हूँ और एक चम्मच चीली फ्लेक्स एक चम्मच और अदा चम्मच नमक आप अपने टेस्ट के इसाब सबसे पहले हम लोग ये मसाले को पीस लेंगे लसून अद्रक और काली मिरी और हरी मिर्ची को इसको दरदरा पिसना एक डम पेश्च नहीं बनाना है तो चलो इसको एक मिखसी में पीस लेते हैं अभी में उसको फीस लोगी तो अब wykon साला मैंचogi ली हूँ और मिला देंगे यह सारा मसाला में इसमें डाल दूँगी और इसमें डालेंगे यह कॉंच्टाज चिली फ्लेक्स और ही गैनों और नमक नमक आप अपने टेस्ट के ही साथ से डालना तर दालेंगे इसमें एक नीमबू यह इस तरह से नीमबू को निचोड़ेंगे हाथ रखे तो सारे बीज हाथ में ही रह जाएंगे यह मैं पुरा अख़्ा डाल रहे हूँ अगर आपको आदा डालना तो आप आदा भी डाल सकते हो यह देखिए अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह इस तरह से अच्छे से मैरिनेट करके आदा गंटी के लिए रख देंगे फ्रीज में या ऐसे ढखके भी रख सकते हैं यह देखिए अच्छे से इसको मिक्स करके इस तरह से मैरिनेट करके रख देंगे फ्रीज में तो आप देख सकते हैं यह चिकन मैरिनेट हो चुका है मैंने कडाई ले ली हूँ उसमें दाली हूँ ओई अब इसको फ्राई कर लेंगे अगर आपको इसको ग्रील करना है तो आप इसको ओन में भी ग्रील कर सकते हो या ग्रीलर पे भी बना सकते हो पर मैं इसको फ्राई करूंगी तो मैंने तेल ले ली हूँ आप अपने हिसाब से तेल लेना तेल को गरम होने देंगे तो तेल गर करेंगे जब तक यह नीचे से अच्छा पक जाएगा उसके बाद में टर्ण करेंगे अब बार बार चम्मच नहीं लगाएंगे अब इसको एकदम हल्के हाथ से टर्ण करेंगे एकदम ध्यान से करेंगे अच्छे से पकने देंगे इस बार पिर्ण कर लेंगे अभी नहीं हुआ है यह अच्छे पेस को गोल्डन होने देंगे फिर उसके बार बे निकालेंगे तो यह रेडी हो चुका है अब इसको निकाल लेंगे अब यह सेकंड राउंड कभी इसमें डाल देंगे अब इसको उसी तरह से प्राई कर लेंगे इस तरह से सारे चिकन प्राई कर लेंगे यह देखिए सेकंड राउंड कभी यह हो चुका है इसी तरह से सारे फ्राई कर लेंगे पूरा मैंने फ्राई करके निकाल ली हूँ अभी इस पे थोड़ा सा हम लोग चाट मसाला डालेंगे यह थोड़ा सा चाट मसाला डालके इसको टॉस कर लेंगे चाट मसाला डालके यह देखिए अब इसको एक प्लेट में निकालके मैं इसकी प्रेजिटेशन करूंगे अच्छे से यह देखिए यह मेरी प्लेट रेडी हो चुकी है तो चलो मिलते हैं नेक रेसिपी में अल्ला आफिस दूआ में याद रपना और मेरी चिकन बोटी की रेसिपी कैसी लगी आप लोग ज स्क्राइब करना मत बुम्ना